कन्या को उपहार में इन पाँच चीजों को देना मानते हैं बेहद शुभ। माता होती है प्रसन्न। नवरात्रि के नौ दिनों में पूरी श्रद्धा के साथ माँ की पूजा और व्रत किया जाता है। इस पर्व का समापन महानवमी के साथ हो जाता है। महानवमी के दिन लोग सुबह का पूजन करने के बाद कन्या पूजन करते हैं। इसके बाद हवन किया जाता है। हवन के बाद व्रत का पारण करने का नियम है। नवरात्रि के प्रमुख आकर्षण में से एक कन्या पूजन भी है। कन्या भोज के साथ ही नवरात्रि का समापन होता है। देवी पुराण के अनुसार सभी शुभ कार्यों का फल प्राप्त करने के लिए कन्या पूजन किया जाता है। कुमारी पूजन से सम्मान, लक्ष्मी, विद्या और तेज प्राप्त होता है। इससे विघ्न, भय और शत्रुओं का नाश भी होता है। होम, जप और दान से देवी इतनी प्रसन्न नहीं होती जितनी कन्या पूजन से होती है। कन्या पूजन में शामिल करने के लिए दो से दस वर्ष की कन्याओं को बुलाना चाहिए। इनकी संख्या कम से कम नौ तक होनी चाहिए। कन्या पूजन के दौरान कन्याओं को माता रानी का रूप समझकर पूजा करनी चाहिए। इस बात का ध्यान रखिए कि कन्याओं के घर में आने के बाद उन्हें सीधे भोजन करने के लिए ना बैठा दें। पहले उनके पांव अपने हाथों से धोएँ और हल्दी, कुमकुम और चावल से टीका करें। उसके बाद उनको पूर्व की ओर मुख करके साफ आसन पर बैठाना चाहिए। फिर कन्याओं को खीर, पूड़ी, सब्जी और हलवा चना खिलाया जाता है। कन्या पूजन के समय कन्याओं को भोजन कराने के बाद उन्हें सामर्थ्य के अनुसार कुछ न कुछ दान किया जाता है। इसके बाद उनके चरण स्पर्श करके आशीर्वाद दिया जाता है। आप भी नवमी तिथि पर कन्या पूजन करने जा रहे हैं तो यह जान लीजिए उन पाँच चीजों के बारे में जिन्हें दान करना बेहद शुभ माना जाता है। कन्याओं को माता का स्वरूप माना जाता है। नवरात्र में आप कन्या भोज करिए तो कन्याओं को उपहार के रूप में लाल वस्त्र देने का विशेष महत्व होता है। अगर किसी वजह से आप लाल वस्त्र देने में असमर्थ हैं तो सभी कन्याओं को लाल रंग की चुनरी दे सकते हैं। लाल रंग को वृद्धि का प्रतीक माना जाता है और इसके साथ ही लाल रंग माँ की पोशाक का रंग होने के कारण भी बेहद शुभ माना जाता है। वहीं लाल रंग के वस्त्र देने से आपका मंगल ग्रह भी मजबूत होता है। मिष्ठान कन्या भोज को करने के लिए आपको कम से कम एक मिठाई भी शामिल करनी चाहिए। अगर किसी वजह से आप मिष्ठान शामिल ना कर सकें तो घर में साफ सुथरे ढंग से बनाया हुआ सूजी का फिर आटे का हलवा भी माता का भोग लगाकर कन्या को खिला सकते हैं। ऐसा करने से आपके गुरु ग्रह की मजबूती बढ़ती है और माँ भगवती भी आपसे प्रसन्न होती है। श्रृंगार नवरात्र में कन्या भोज कराने के बाद भेंट में कन्याओं को श्रृंगार की सामग्री भी उपहार में दे सकते हैं। यह श्रृंगार सामग्री पहले माता को अर्पित करनी चाहिए, उसके बाद छोटी छोटी कन्याओं में बांट देना चाहिए। मान्यता है कि कन्याओं द्वारा ग्रहण की गई श्रृंगार सामग्री सीधे माता द्वारा स्वीकार कर ली जाती है। इसमें आप उन्हें बिंदी, लिपस्टिक, मेहंदी, चूड़ी आदि को देनी चाहिए। चावल चावल को समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। परंपराओं के अनुसार कन्याओं को जब विदा किया जाता है तो विदाई में उनको खोइछा दिया जाता है। इस खोइछा में चावल और गुड़ दिया जाता है। मान्यता है कि इससे आपके घर के धन धान्य में वृद्धि होती है। नवरात्र में भी आप कन्या भोज करें तो विदा करते समय कन्याओं को उपहार के साथ थोड़ा सा चावल और जीरा भी देना चाहिए। इससे आपके घर में संपन्नता बढ़ती है। दक्षिणा, कन्याओं को चलते समय दक्षिणा के बगैर कभी भी विदाई नहीं देनी चाहिए। दक्षिणा के बिना कन्या पूजन पूरा नहीं होता। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी आप पर प्रसन्न होती है और आपके भंडार भर देती है। हो सके तो कन्याओं को अपने सामर्थ्य के अनुसार ग्यारह, इक्कीस या फिर इक्यावन रुपए देने चाहिए।